आप देख रहें किसका होगा राश्रिलक आपके साथ मैं हूँ अंजिना ओमकशिप हाँ 2014 के लोग सभाचुनाओं के बाद ये चुनाओं सबसे ज़ादा चर्चा में है अगर टीवी पर सबसे ज़ादा इसे आप आज तक पर देख सुन रहे हैं तो दूसी तरफ एक और दल्चस पाचकल फोरम है फेस्बुक जिस पर हर कोई अपनी राय हिंदुस्तान में रखता है और फेस्बुक पर दुनिया और हिंदुस्तान में ये चर्चा देखिए कि इन विधान सभा चुनाओं पर कितनी बार इस पर चर्चा की गई है बहुत ही दिल्चस्प आकड़े हैं करोडों लोग दुनिया से जुड़े हैं आकड़े उसके ये है कि एक जनवरी से आठ मार्च के बीच भारतिय चुनाओं पर जो चर्चा हुई है तीन दशमलों चार करोड लोगों ने अठाइस करोड बार इस पर लिखा है 28 करोड बार तीन दशमलों दो करोड लोगों ने 26.5 करोड बार 2017 विधान सभा चुनाओं पर देश में चर्चा की है लेकिन अब जो सबसे दिल्चस बात है वो आई आपको दिखाते हैं क्योंकि इससे आप समझेंगे कि किन चेहरों पर लोगों की नजर थी क्योंकि कई बार चुनाओं शक्सितों के इर्ध गूमते हैं और इसलिए ये देखें ये आँकड़े जब आप देखेंगे बहुत दिल्चस्प है तो फेस्बुक पर सबसे ज़ादा 29 बार नवजोज सिंग सिद्धू की चर्चा हुई है याद रखें नवजोज सिंग सिद्धू ने सबका दिमाग चकरा दिया था किदर जाएंगे जब बीजेपी से अलग हुए लगा आम आदमी पार्टी की तरफ जाएंगे फिर कहा गया मुख्यमंतरी की सीट चाते थे और इसलिए बाद में आखिरकार वो चले गए कॉंग्रेस पार्टी में और दिग गए कैपटन अमरिंदर के साथ मंच पर 16 फीसदी सुखवीर सिंग बादल पर चर्चा हुई थी जिकर करना जरूरी नहीं है कि किन मुद्दों पर हुई होगी खेर 13 फीसदी कैपटन अमरि इस बुक पर किया है यह भी दिल्चस पाकडा है हरीश रावत को भी जगह मिली है लगबग 12 फीसदी यह जो आप देख रहे हैं प्रकाष्ट सिंग बादल पर 12 फीसदी लोगों ने इनका जिकर किया है और यह दिल्चस भगवंत मान सहाब यह और खुद भी बड़े की जोडी का जिकर वहां पर किया गया था बिकरंग सिंग मजीठिया का 5 फीसदी बार जिकर हुआ है कई गंभीर आरोप भी उन पर आम आदमी पार्टी ने लगाए इन सब के भी जर्नलिस्ट रहे हैं अब आम आदमी पार्टी के नेता है 5 फीसदी लोगों ने तो यह पू यह खबर बहुत परिशानी वाली हो सकती है अमरिंदर सिंग के लिए जो लांबी से भी इस बार चुनाव लड़ रहे थे और यहां पर हर मिलती हुई इस एक्जिट पोल के नजरिये से उन्हें दिख रही है यहां के आकडों के मुताबिक जबकि दूसरी जो पटियाला सी दू भी रहते थे अगली बार देखें यह भगवंत मान आप कड़ा मुकाबला यह जेल सकते हैं जलालाबाद में जहां पर यह आमादमी पार्टी के टिकेट पर है अगला दिख़ जो हम आपको दिखा रहे तमाम जो पंजाब के दिख़ें वो दिखा दे क्यूंकि हमने ए एक एक सीट पर जाकर यह एकजिट पोल किया है मजीठा से बिक्रम सिंग मजीठिया जो है उनका यह आपने देखा अगला दिख़ जो आप इस वक्त देख रहे है अपने टेलेविजन स्क्रीन पर वो नव जोट सिंग सिद्धू है जीतेंगे अमरित सरीस्ट में है इनकी क बड़ा मुकाबला जलालाबाद से सुखवीर सिंग बादल को भी जिलना पड़ सकता है जिसका हम जिक्र कर रहे हैं सभी खास मेमान हमारे साथ बने हुए हैं जिनसे हम चर्चा लगातार कर रहे हैं बाचीत कर रहे हैं इस विशेपर उर्मिले जी यह पंजाब जो है वो क् मैं समझता हूं कि exit poll कुछ भी कहें, मैं यह मान कर अभी भी चल रहा हूं कि आमादमी पार्टी और कॉंग्रेस दोनों का जो मुकाबला है, बहुत काटे का है, मैं जोची नहीं हूं, बाविश्य वक्ता भी नहीं हूं, मैं समझता हूं कि कोई भी निकाल सकता है, लेकिन ये है कि बीजेपी और अकाली दल का गट बंधन वो जमीन दोज हो जाएगा, यह इस पर मैं कंफर्म हूं, पंजाब में चुकी मैं रह चुका हूं, पत्रकार के तोर पे काम कर चुका हूं, हाल का जो चुनाव इस बार का है, उसको भी देखने गया था, तो यह अनुमान बिल सकता है, सिर्फ पंजाबी बोलता है, गरीब है, वो कर रहे हैं, जाड़ो को जिताना है, मालवा में ऐसा दब्दवा, देखें, जितने एक्जिट पोल कल दिखाई गए, मैं समझता हूं कि एक्जिट पोल या ओपीनियन पोल, यह सब अनुमान लगाते हैं, अब पंजाब का आप देखें, जो एक्जिट पोल आए, अगर उसको कुल मिला करके हम निचोड देखें, कांटे का मुकाबला दिखाई पड़ता है, कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी के बीच में, एक बात पे सब की सहमती है, जो रूलिंग पार्टी है, काली और बीजेपी वो बुर का मुश्किल है, लेकिन कांटे का मुकाबला है, विवेक जी कुए कमेंट फिस दोनों नेता जुड़े हुए, मैं यह कहना चाहूंगा कि कॉंग्रेस इसले आगे लगती है, क्योंकि उसके पास एक सिक चेहरा है, जो कि वहां का है पुराना तपता पाया है, और दूसरा मा डिवाइड जो पंजाब में दिखाई पड़ता है, वो वालमीकियों और रामदस्यों में हैं, और एक बात जब जाडू आ जाता है चिन, तो उससे रामदसी लोग अलग हट करके कॉंग्रेस की तरफ चले गए हैं, यह बाकाइदा दूआबा में देखा गया, तो इसलिए मुझे लगता है कि कॉंग्रेस को एज है, तो एज कॉंग्रेस को है, लेकिन मुकाबला टक्कर का है, और यही जादा तर एकजिट पोल इशारा भी कर रहे हैं, अगर हम देखे तो, क्योंकि कितना भी बड़ा सैंपल साइज ले लीजे, उत्तर प्रिदेश जैसी जगों प प्रिदास महरोतरा जी भी हमारे साथ है, और शानवाज जी जूकि आते ही मैंने एक तरफ बढ़ाई दी आपको तीन राजो के एगजिट पोल के नजरीए से ही सही, कल का इंतजार करना भी जरूरी है, लेकिन हमने पंजाब पर आपस सवाल पूछ लिया है, तो रुख वा मुखमंतरी भारती जनता पार्टी का कार करता ही होगा, जो परल्लमेंटरी बोर्ड विधायकों से बातचीत कर जी, यूपी का ही होगा, उत्तरफ प्रदेश में मुखमंतरी की कोई दिक्कत नहीं है, देखिए जहां नितरुत, अखलेश जी और मायवती जी, दो लोग एक नेता है, हमारे यहां तो गैलेक्सिव लिडर्शिप है, एक से एक नेता है, जो किसी पत के लाइक है, उनमें चुनना आसान काम नहीं है, लेकिन पार्लमेंटरी बोर्ड तैय करेगा, होगा, कोई खट्र सहब जैसा होगा? हमारे पूराने नेता, फट्र, फट्र नवी साहब हमारे प्रदेश के अध्दक्स थे जब मुखमंत्री बने थे, को यह पार्लमेंटरी बोर्ड पार्लमेंटरी बोर्ड ही तैय करेगा, पारलिमनटरी बोर्ट के तरफ से मैं अधिकर्ट नहीं हूं, बताने के लिए, अना क्यास लगाने के लिए भी मैं अधिकर्त हूं ठीक है आपकी दुविदा हम समझ सकते हैं शाद आपकी पार्टी में कोई इस पर अभी नहीं बोलेगा और वो दुविदा हम सब समझते हैं कि क्यूं है रविदास महरोतरा जी आप बताईए अगर यह सवाल पूछे ही मत मैं तो मानता हूँ कि पार्लिमेंटरी बोर्ट पे छोड़ दीजिए कई राजियों में आप गए थे चेहरे के साथ इसलिए सवाल पूछना और आप तो लोग समाद चुनाओं में गए थे सबसे बड़े चेहरे के साथ तो दोनों स्ट्राटीजी आपकी पार्टी ने अपनाई है एक एक सीट का एकजिट पोल हम दिखा रहे में लेकिन आप भी कह रहें कि आप ही की सरकार बन रही है अखिलेश ने कहीं अप पर इपकवता तो नहीं कर दी कल का तो इंतजार जो 11 मार्च को होना था कली कर दिया ने देखें उन्होंने ये बात नहीं कही उन्होंने कहा आप फिर सुन लीजे उन्होंने ये कहा कि हम बहुमत के साथ सरकार बना रहे हैं अगर कहीं कुछ कमी रह जाएगी तो उसको और लोगों से पूरा करने का काम कर लेंगे उन्होंने ये इसपर्च किया कि समाधी पार्टी और कांटूंद की सरकार बन रहे हैं बहुमत से हम आ रहे हैं अगर कहीं कुछ कमी रह जाएगी तो उसको पूरा करने का काम करेंगे एक बास हमको पुछनी है रवीदास महरोत्रा को भी पूछ लिजे पूछ लिजे पूछ लिजे पूछ लिजे उन्होंने कहा कि वहां उसको मेंबर हैं जहां पर टिकट होता है लोसभा की वज़ार सभा के लेकिन एक पुसलमान को एक भी अलवसंख्यक को आपने पांच प्रांतों में टिकट नहीं दिया आप स्वेम अलवसंख्यक पर में आते हैं उसके बाब जूद भी पांच प्रांतों में किसी एक भी अलवसंख्यक को टिकट देने का काम नहीं किया दुखती रग पर उन्ह मैं जवाब दे दूँ इनका जी सवाल आगया आपका मैं जवाब दे देता हूं जी जी बात ये है कि एक तो हमने मनीपूर में डिलॉंग से टिकट दिया है जानकारी करेक्ट करें दूसरी बात ये है कि क्या देश को मालूम है जो दर्शक आज तक देख रहे हैं कि पिछली लोकसभा में और इस लोकसभा में भी समाजवादी पार्टी जो मुस्लिम वोट पर बहुत दावा करती है एक भी मुस्लिम सांसद पिछली लोकसभा में भी जिता के नहीं लाई थी अभी भी नहीं लेकर आई आप यादब पडिवार के इलावा एक सांसद नहीं भेज सकत हैं हम जब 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 यहां से बढ़ जाए हैं यह सब राजसभा के अंदर हैं यह मालूम नहीं है तो शाहद आप उनको प्रसिखिया कोई देखिए जब जब बहस यहां पर लुष्तान का हमेशा परेशान भी डिल्लाता रहा है और इसलिए न वहाज आते हैं फोरौं लॉट रहेएं आप घंचाम तिवारि सब्सक्रीन इता हमारे साथ इसIFक्त जुड गये हैं तोमाम अन्यमॉं लाकातार बने हुए है घंशाम तिवारि अखिलेश की जल्दबाजी जिसमें उन्होंने कहा कि बुआ जी कहकर एक खास रिष्टे से सम्मान मैंने मायावती को दिया था अगर जरूरत पड़ी तो रिमोट कंट्रोल वाली राश्रपती शासन से बहतर होगा मैं उनसे भी हाथ मिलाने को तयार हूँ लगभग इन एक्जिट पोल्स पर मुहर लगाती हुई या फिर उससे प्रभावित होता हुआ उनका आटिचूड क्या कहता है देखे एक यूके में ब्रेक्जिट हुआ था एक्जिट पोल के बाद और यहाँ पे बीजिएपी एक्जिट होगा पहली चीज़ दूसरी चीज कि जहां तक जो मुख्यमंत्री जी ने कहा है उन्होंने दो बाते बड़ी साथ तोर पे की हैं पहरी चीज कि उन्हें पूरा विश्वास है कि वो सरकार बनाएंगे दूसरी चीज कि जो विकास उत्तर प्रदेश के लिए जो विजन उन्होंने रखा है उसमें ये जरूरी है कि किसी भी तरह का राजनीतिक अस्थाई तो नहीं आए उत्तर प्रदेश में और इसके लिए यदि उन्हें गठबंदन करना पड़े तो वो करेंगे वो नहीं चाहेंगे कि रास्पति शासन के माध्यम से भारतिय जनता पाटी रिमोट कंट्रोल वाली सरकार चलाए ये उत्तर प्रदेश को विकास के इस ट्रेडी में आगे ले जाने में ये एक पूरजोर प्रयास रहेगा कि हर तरीके से एक मजबूत राजनीतिक रूप से स्थाई सरकार प्रदेश में बने कॉंग्रेस के साथ क्यासा रहेगा मामला गटवंदन की हार या सि विजन को सामने रखा है अपने निर्थित्यकों को सामने रखा है जो कर पाये वभी बताया जो नहीं कर पाये वे हमने storage मुझे लाया की जो अकलेश जी ने कल बयान दिया उसमें एक तो कॉंग्रेस की सहमती शामिल नहीं थी क्योंकि गड़ बंदन का एक अपना स्वरूप होता है जिसमें दोनों अगर बात ये करते कि यहां बेट कर लेना चाहिए था दूसरा इससे जो काउंटिंग में जो बंती हुई दिखाई दे रही है अब रुकना क्या है बस कुछ घंटों का इंतजार है कल सुबह से आज तक पर लगातार नतीजे सबसे पहले सबसे विश्वर जिसनिया तरीके से आपके सामने आते रहेंगे देखते रहें आज ता स्थश्वरण के सामने आते हैंगे सामने आते हैं आते हैंगे से गिसनिया तक पर देखते हैं रहेंगे बेड़ सेखते हैं ÖP